नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि S-Metru D Capsule का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, S-Metru D Capsule को कैसे लेना चाहिए, और S-Metru D Capsule की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, S-Metru D एक ब्रेंड नेम है, S-Metru D Capsule के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, S-Metru D Capsule के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन इसो में प्राजोल 40 mg और डोमपेरिडोन 30 mg होता है, S-Metru D Capsule पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करता है, S-Metru D Capsule का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर, पेट में अलसर होने पर, उल्ती आने का मन होने पर S-Metru D Capsule का उप्योग किया जाता है, SM2D capsule को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़से होने वाले side effects को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी Dr. SM2D capsule को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादा तर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़से ये side effects ना हो इसलिए आपका डॉक्तर SM2D capsule को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा SM2D capsule का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger-Ellison syndrome को treat करने के लिए भी SM2D capsule का उपयोग किया जाता है Jolinger-Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में SM2D capsule की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में SM2D capsule की वज़े से कुछ side effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेशियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है इसके अलावा SM2D capsule की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है लंबे समय तक SM2D capsule का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक SM2D capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैलशियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना SM2D capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए लंबे समय तक या दिन में कई बार SM2D capsule को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है SM2D capsule की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है जब SM2D capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए अब हम डिसकस करेंगे की SM2D capsule को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर SM2D capsule को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते है SM2D capsule को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए SM2D capsule की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी हो सकती है वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए SM2D capsule का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को SM2D capsule को लेने की सला दे सकता है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका SM2D कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं